बैतूल जुले में महिला ने प्रेमी के साथ मिलकर पती की हत्या कर दी महिला का गाउं के एक ही युवक से 10 साल से अफेयर था पती को इसका पता चल गया था महिला ने पती का मुँ दबाया और प्रेमी ने उसके पेट वस सीने पर चाकू से 19 वार किये मौके पर ही उसकी मौत हो गई पत्नी ने इसे सामान मौत करार देने के लिए पती के सफ को नहला भी दिया मामला सापूर के कछार गाउं का है घटना 17 फरवरी की है पुलिस ने 15 दिन बाद हत्या का खुलासा कर आरोपी पत्नी और उसके प्रेमी को गिरफतार कर लिया है अनसुया बाई का गाउं के राम विलास यादों से करीब 10 साल से अफेयर था 16 फरवरी को कछार गाउं में ही शादी थी सादी से पती राज 12 बजे घर लोटा तो पत्नी पीछे के कमरे में राम विलास के साथ गलत हालात में मिली पुलिस को अनसुया ने बताया कि पती ने उसे धमकाया था कि उसकी हरकत उसके पिता और भाई को बताएगा विवात के बाद राम विलास अपने घर और पती खेत पर चला गया राट 12 से 3 बजे के बिच अनसुया अपने प्रेमीर राम विलास के साथ खेत पर पहुची यहां खाट पर लेटे पती का उसने कपड़े से मूँ दबा दिया राम विलास ने चाकू से उसकी हत्या पर दी अपने आइडेंटी करने के लिए रुका रहा तरी यह जो है दो बजे इसके पास आया चुरा और लेके फिर गया कि कहा है वो बोले मंडे पर सुरा बोले चला आज उसको देख लेते हैं महिला ने मूँ दबाया उसने चाकू से 19 बार किये इसन सच्च्या की इसके बाद यह पीछले रस्ते से ही कहत की पीछे से पगड़न लिए और वहां से खुली जगे महां से वह निकल गया महिला के अपने सो गई खुल गया खुल गया खुल गया मारूती इंटीरियर एंड कंसल्टेंट प्रतिस्थान खुल गया जी हाँ आपके शहर रीवा में मारूती इंटीरियर एंड कंसल्टेंट GS108 आश्रवाद प्लाजा धेकहा में खुल गया हम सिर्फ घर नहीं बनाते हैं, हम बनाते हैं आपके सपनों का घर complete furniture, modular kitchen, fall ceiling, wallpaper, 3D design की सेवाएं उपलत एक बार सेवा का उसर जरूर प्रदान करें मारोती इंटीर एंड कंसल्टेंट आश्रवाद प्लाजा दे कहा रीवा